मित्रों, मेरा सौभाग्य है कि आज कोंकण सिंधुदुर्ग की इस भूमि पर, रत्नागिरी सिंधुदुर्ग की इस भूमि पर मैं आप लोगों के सामने खड़ा हूं। ऐतिहासिक सिंधुदुर्ग किला जो आज भी पूरी दुनिया को हिंदवी स्वराज की याद दिलाता है, वो यहीं पर स्थित है। यहीं पर से शिवाजी महाराज ने न केवल दिल्ली तक, दिल्ली से बाहर भी पूरे समंदर को हिंदुत्व की स्थापना के लिए वर्चस्व लाने का काम शिवाजी महाराज ने किया था। भाइयों बहनों, ये रत्नाकर कहा कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और अंग्रेजों को ललकारने का काम तिलक महाराज ने किया। यही भूमि है जहां दो साल वीर सावरकर ने जेल में बिताए और उसके बाद में तेरह साल तक रत्नागिरी में रहकर हिंदुत्व की अलख सावरकर जी जगाते रहे। और यही भूमि है जहां दो दो भारत रत्न बाहर आए हैं, श्री पीवी काणे और धोंडो केशव कर्वे जी। ये दोनों ने भारत में इस भूमि को बहुत सम्मान दिलाने का काम किया है।